हेलो दोस्तो सुवागत थे आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं बिहार राजी के लखी सराय जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियोस को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और वे वीडियोस देखने के लिए नीचे दिये हुए रेड कलर के बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जाना चाते हैं तो नीचे अपने जिला का नाम हमें कोमेंट ज़रूर करें ताकि हम उस पर वीडियो बना सकें तो लखी सराई जिला यह जिला भारत देश के बिहार राज में इस्तीत बिहार के कुल 29 जिलो में से एक लखी सराई जिला के नाम से जाना जाता है लखी सराय जिला बिहार के दच्छिर भाग की ओर बसा हुआ है इस जिले का हेड़ कोर्टर ओपिस लखी सराय सहर में मौजूद है और लखी सराय जिला मुंगेर मंडल के अंतरगत आता है लखी सराय जिला पहले मुंगेर जिले का हिस्सा वुआ करता था लेकिन आज के मौजूदा समय में लखी सराय जिला को मुंगेर जिला से अलग किया जा चुका है इस जिले का गठन तीन जुलाई 1994 में मुंगेर जिला के बटवारे के समय किया गया था इससे पहले लखी सराय मुंगेर का एक बहुती महत्वपूर्ण हिस्सा हुआ करता था लखी सराय जिला के पुडोसी जिले का नाम बेगू सराय जिला, मुंगेर जिला, नालंदा जिला, पटना जिला, सेखपुरा जिला और जमूई जिला है लखी सराय जिला में एक तैसिल, साथ बलोक, एक लोकसभा, एक बिधान सभा, तेरा पुलिसी स्टेशन, 87 डाक घर, 6 मुख्य सरकारी अस्पताल, 1 नगर पालिका, 2 मुख्य कॉलेज, 80 ग्राम पांचायते और 489 गाउं में बटा हुआ है च्छत्रफल की बात करें तो बिहार के लखी सराय जिले का कुल च्छत्रफल, 1228 वर्ग किलो मिटर में फैला हुआ है और आबादिय की बात करें तो वर्स 2021 के जनगरना के अनुसार लखी सराय जिला की कुल अबादी 10,2230 है जिसमें की पुरूस की कुल अबादी 5,26,400 है और महिला की कुल अबादी 4,75,136 है लखी सराय जिले का अउसत लिंगा अनुपात 900 के करीब है यानि की लखी सराय जिला में 1000 पुरूस पर 900 महिला है इस जिला में हिंदु धर्म की अबादी 94 परतिसत तथा मुस्लिम धर्म की अबादी 5 परतिसत है लखी सराय जिला के मुखे नदी का नाम गंगा नदी है गंगा नदी के किनारे पर बसा यह जिला बिहार की राजधानी पटना से महच 136 किलो मिटर जारखंड की राजधानी राची से महच 304 किलो मिटर तथा देश की राजधानी देली से लगबग 1209 किलो मिटर की दूरी पर बसा हुआ है सड़क रास्ते की बात करे तो इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े सड़क हैं जिसके माध्यम से यहां के वासी बिहार के बड़े-बड़े सहरों में जा सकते हैं वैसे इस जिला के माध्यम से निशनल हाइवे संख्या अस्सी गुजरती है जो आगे चल कर बिहार के बड़े-बड़े सहरों के साथ जूरती है यह जिला बस के माध्यम से भी पुडोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गाउं तक भी बस से वा मुईया परदान कराती है रेलवे स्टेशन की बात करे तो लखी सराय जिले का मुख रेलवे स्टेशन का नाम लखी सराय जंसन है इस जंसन में 5 पलेट फॉर्म और 6 पटरी सामील है और इसका स्टेशन कोड ल के आर है और इस रेलवे स्टेशन की अस्थापना सन 864 में की गई थी लखी सराय जंशन हावडा दिल्ली लाइन आशन सोल पटना सेक्षन बरोणी लखी सराय हावडा लाइन पर इस्तित है लखी सराय जंशन इस्ट सेंटरल रेलवे जोन के दानापूर मंडल के अंतरगत आता है सिच्छा की बात करें तो इस जिला में कईये से छोटे बड़े स्कूल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस जिले की साच्छड़ता दर 64.95 परतिसत है यानि की यहां के अबादिक के अनुसार 64 परतिसत लोग पढ़े लिखे हैं जिसमें की पुरुस्व महिला दोनों सामिल है लखी सराय जिला के कुछ महत्तोपूर्ण स्कूल वा कॉलेज के नाम इस परकार हैं महात्मा गादी बीएड कॉलेज, अमरपाले इंस्ट्टुट आफ टेकनोलोजी, राजे स्वरलाल डिगरी कालेज, नहरू इंटर कालेज, शर्वसती ग्यान मंदीर यह जितने भी स्कूल वा कॉलेज हैं, यह सभी लखी सराय जिला में मौजूद हैं, जो कि यहां के बच्चों को अच्छी तरके से सिच्छा परदान करते हैं अस्पताल की बात करें तो, यहां पर कई ऐसे अस्पताल हैं, जो कि लोगों को स्वस्त रणे में अपना योगदान देते रहते हैं वैसे यहां पर तो एक मुख्य जिला अस्पताल है, इसके अलावा कई ऐसे प्राइबेट अस्पताल भी सामिल हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं लखी सराय के कुछ महत्तोपूर आस्पतालों में सुमार, राज किसोरी, ममता होस्प, इमर्जन्सी होस्पिटल, निव लाइफ होस्पिटल, नयन जोती होस्पिटल, नरायनी होस्पिटल, अमेर्की बुमेन होस्पिटल, यह जितने भी होस यह सभी लखी सराय जिला में ही मौजूद हैं जो कि यहां के लोगों को स्वस्त रने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं परेटन अस्थल की बात करें तो इस जिला में कई से घूमने के अस्थान है जहां पर परेटन घूमकर आनंद उठा सकते हैं लखी सराय जिला खूबसूर्थी के खाजानों से पूरी तरह से भरपूर्व मसहूर है यहां के परेटन अस्थल में सुमार असोगधाम मंदिर बालिका बिद्या पीठ जगदंबा मंदिर सुर्या मंदिर सहीद द्वार कौली नदी रीसी आश्रम ये सभी यहां के परेटन अस्थल हैं जहां पर लोग घूमते रहते हैं लखी सराय जिला के कुछ महत्वपूर्ण सहरों के नाम बराहरिया जैतपूर लखी सराय सुर्वजगण वरली चोग रामचंद्रपूर चोग ये जितने भी मैंने आपको नामें बताया ये सबी लखी सराय के महत्वपूर अ स्थान हैं बेवसाई की बात करें तो यहां का मुख बेवसाई खेती है काफी हद तक यहां के लोग खेती अर्फ बेवस्ता पर निर्भर राते हैं गंगा नदी के किनारे पर बसे होने के कारण यहां की मिट्टी काफी उप जाओ है वैसे इस जिला में बालू का खनन भी सराय जिला के बारे में आपकी क्यार राय है हमें नीचे कोमेंट करकर जरू बताएं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आइकन को प्रेस जरूर कर दें ताकि इसी तरह के और भी वीडियो हम आपके पास पहुंचाते रहें और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जाना चाते हैं तो नीचे कोमेंट करकर हमें जरूर बताएं और वीडियो पुरा देखने के लिए आपको दिल से धन्यवाद सुक्रिया